बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। सुप्रभात बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, इन पंक्तियों को सुनकर आप तो जान ही गए होंगे कि हम आज आप सबको कौन से पाठ का अध्ययन कराएंगे। प्रस्तुत कविता Jhansi ki Rani लक्ष्मीबाई की वीरता के विषय में है। यह सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित अत्यंत प्रसिद्ध कविता है। सुभद्रा कुमारी चौहान एक समर्थ कवयित्री के रूप में हिंदी साहित्य में अपना विशेष स्थान रखती हैं। इनका जन्म 16 अगस्त सन 1904 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद जनपद के निहालपुर गांव में हुआ था। इनकी प्रमुख रचनाएं मुकुल, त्रिधारा, Jhansi ki Rani आदि काव्य हैं। बिखरे मोती, उन्मादिनी, सीधे सादे चित्र आदि कहानियां हैं। इनकी मृत्यु 15 फरवरी सन 1948 ईस्वी में एक वाहन दुर्घटना में हुई थी। प्रस्तुत कविता में दासता के परिणाम स्वरूप भारत के जर्जर अर्थात कमजोर होने, आज़ादी प्राप्त करने का जोश लोगों में आने, लक्ष्मीबाई के बचपन, युवावस्था, विवाह, विधवा होने, अंग्रेजों के षड्यंत्र को विफल करने, उन्हें परास्त करने तथा उन्हीं के साथ हुए घमासान युद्ध में वीर गति प्राप्त करने का वर्णन है। इसके साथ ही उनकी स्वतंत्रता के प्रति ललक, साहस, वीरता, युद्ध कौशल, सैन्य संचालन आदि गुण भी वर्णित है। इस कविता को पढ़ने सुनने से हमारे मन में जोश, उत्साह और स्वतंत्रता सेनानियों के प्रति श्रद्धा उत्पन्न होती है। यह कविता इस प्रकार है। सिंहासन ही लूटे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, वह तलवार पुरानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
प्यारे बच्चों, इन पंक्तियों में कवयित्री ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वाधीनता संग्राम में लक्ष्मीबाई के योगदान का वर्णन किया है। कवयित्री कहती हैं कि स्वतंत्रता की पहली लड़ाई जब शुरू हुई तो भारत के राजाओं में भी हलचल उत्पन्न हुई। उनके सिंहासन हिल गए, राजवंश अंग्रेजों पर क्रुद्ध हो गए। गुलामी के कारण जर्जर कमजोर बूढ़े भारत में भी नया जोश पैदा हो गया था। सब लोग अपनी खोई आज़ादी का मूल्य समझने लगे थे। वे जान गए थे कि स्वतंत्रता अमूल्य है, इसलिए उन्होंने अंग्रेज शासकों को भारत से भगाने का निश्चय कर लिया था। भारत की पुरानी तलवार अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में चमक उठी थी। Jhansi ki Rani उस युद्ध में वीर पुरुषों की भांति लड़ी। कवित्री बताती हैं, उसकी यह कहानी हमने बुंदेलखंड के हर बोलों से सुनी थी। प्यारे बच्चों, आज के पाठ में बस इतना ही। अब आप सबसे कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे जिससे यह पता चलेगा कि आपने कितना सीखा। बहुविकल्पीय प्रश्न। आपका पहला प्रश्न है, Jhansi ki Rani कविता किसने लिखी है? आपके ऑप्शंस हैं का लक्ष्मीबाई, खा सुभद्रा कुमारी चौहान, गा सुमित्रा नंदन पंत, घा केदारनाथ। आपका सही उत्तर है सुभद्रा कुमारी चौहान। आपका दूसरा प्रश्न है, सुभद्रा कुमारी चौहान की प्रमुख काव्य कृतियां हैं। आपके ऑप्शंस हैं का बिखरे मोती, खा उन्मादिनी, गा मुकुल और त्रिधारा, घ इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर है मुकुल और त्रिधारा। अब आपका अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम लड़ा गया। आपके ऑप्शंस हैं का सन सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, ख सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में, ग सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में, घ सन उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। आपका सही उत्तर है सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। अब आपका अगला प्रश्न है, खूब लड़ी मर्दानी का प्रयोग किसके लिए किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं का Jhansi ki Rani लक्ष्मीबाई के लिए, खा बेगम हजरत महल के लिए, गा मंदरा और कान्हा के लिए, घा इनमें से सभी।
आपका सही उत्तर है Jhansi ki Rani लक्ष्मीबाई के लिए। प्रश्न अभ्यास के प्रश्न। निम्न लघुत्तरीय प्रश्न। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर एक, प्रस्तुत कविता में किस समय की घटना का वर्णन किया गया है? प्रश्न नंबर दो, कविता की दूसरी पंक्ति में भारत को बूढ़ा कहकर और उसमें नई जवानी आने की बात कहकर सुभद्रा कुमारी चौहान क्या बताना चाहती हैं? प्यारे बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर आपको दो से तीन पंक्तियों में लिखना है। आज के लिए बस इतना ही। तो मिलते हैं कल आपसे अगले वीडियो में इसके शेष भाग के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।